गारंटी है आपने ब्रेड की ऐसी शानदार और एकदम नई सी रेसिपी ना तो पहले कभी खाई होगी और ना ही कभी देखी होगी। थोड़ी से ब्रेड, दूध और थोड़ी सी सेवइयों से इतनी शानदार और गज़ब की नई रेसिपी जिसको देखकर आप हैरान रह जाएंगे और अगर त्योहारों में इसे बना लिए तो मेहमान आपकी तारीफ़ करते थकेंगे नहीं। तो पूरी वीडियो लास्ट तक ज़रूर से देखिएगा, आपको ये रेसिपी इतनी पसंद आएगी कि आज ही आप इसे बनाएंगे।
Hello everyone, welcome back to my channel creative class Sarika और मैं हूं sarika. तो आइए मिलके बनाते हैं इस बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी को।
तो ये बेहद शानदार, हेल्दी और एकदम टेस्टी सी रेसिपी बनाने के लिए मैंने थोड़ी सी सेवइयाँ ली थी। कप से नापे तो एक कप लिया है और ये जो सेवइयों का इस्तेमाल किया है मैंने, ये सूजी से बनी हुई है, यानी मैदे वाली सेवइयाँ नहीं है। वैसे आपके पास जो भी सेवइयाँ हो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। जो सूजी वाली सेवइयाँ हैं ना, बहुत ही आसानी से मिल जाती हैं और बहुत ही बारीक बारीक सी होती हैं, साथ ही हेल्दी भी होती हैं। तो इनको मैंने छोटे छोटे पीसेस में इस तरीके से तोड़ लिया है। साथ ही मैंने चार ब्रेड का इस्तेमाल किया है। तो ब्रेड आप कोई से भी ले सकते हैं, ब्राउन ब्रेड या फिर इस तरीके से वाइट ब्रेड। चार ही ब्रेड का इस्तेमाल करेंगे, ज़्यादा ब्रेड नहीं लेंगे। और आपके परिवार में अगर छः से सात लोग हैं ना, तो भी आप इस रेसिपी को सिर्फ चार ब्रेड से बना सकते हैं सबके लिए। तो हम क्या करेंगे, एक बड़ी सी मिक्सिंग बोल लेंगे और उसमें ये चारों ब्रेड को इस तरीके से रफली तोड़ लेंगे। चाहे तो साइड्स आप इनको कट करके हटा सकते हैं। मैंने साइड्स के साथ में ही इनको छोटे छोटे इस तरीके से तोड़ लिया है। तो देखिए ब्रेड हमारा बिल्कुल तैयार है, अच्छे तरीके से इनको तोड़ लीजिए। और अब क्या करेंगे, इसमें हम डालेंगे चार से पाँच बड़ा चम्मच दूध, जिससे कि अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाएंगे सारे के सारे ब्रेड। आप चाहें तो पानी का यूज़ भी कर सकते हैं अगर दूध नहीं डालना चाहते हैं तो। अब यहाँ पर थोड़ी देर के बाद हम इनको इस तरीके से हाथों से मसल करके सारे ब्रेड को एकदम सॉफ्ट सा डो की तरह तैयार कर लेंगे। तो हाथों से अच्छे से मसलिएगा और दूध कम डालिएगा, नहीं तो जो ब्रेड का मिक्सचर है वो एकदम गीला हो जाएगा। और हमें इसका एकदम टाइट डो तैयार करना है, एकदम रोटी जैसे हम बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसा। देख सकते हैं सारे ब्रेड अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो गए हैं, लेकिन ये मिक्सचर काफ़ी गीला है। हम इसमें बाइंडिंग के लिए थोड़ी सी कॉर्नफ्लोर या मैदे का इस्तेमाल करेंगे। तो मैंने यहाँ पर कॉर्नफ्लोर का यूज़ किया है। आप कॉर्नफ्लोर घर पे भी बना सकते हैं भुट्टे से, उसकी रेसिपी मैं आपको जल्दी ही अपलोड करूँगी। तो अगर आपको ये रेसिपी चाहिए तो आप ज़रूर से कमेंट में बताइएगा। मैं भुट्टे से घर पर बहुत ही हेल्दी तरीके से कॉर्नफ्लोर की रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। इसके लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दो से तीन चम्मच हम कॉर्नफ्लोर डालेंगे, थोड़ी सी इलायची ऐड करेंगे। तो मैंने हरी इलायची को कूट कर लिया है, दो इलायची। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिलाएंगे बिना पानी डाले, क्योंकि मिक्सचर काफ़ी गीला है। तो अच्छी तरीके से कॉर्नफ्लोर डालकर हम इनको मिक्स करेंगे। आप देखेंगे एकदम टाइट सा डो हमारा तैयार हो गया है थोड़ी देर में ही। ये देखें, तो अच्छी तरीके से मैंने इनको मसल करके तैयार कर लिया है। चलिए अब हम क्या करेंगे, हाथों पर थोड़ा सा घी या तेल लगा लीजिए। डो एकदम ऐसा ही होना चाहिए इस रेसिपी को बनाने के लिए, ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमारी रेसिपी ख़राब हो सकती है।
थोड़ा सा घी मैंने हाथों पे लगा लिया है ताकि ये चिपके नहीं और अब इसके छोटे छोटे से बॉल्स हम तैयार करेंगे। बॉल्स की साइज़ आप बड़े भी रख सकते हैं, लेकिन हम इनको थोड़ा सा इस तरीके से छोटा छोटा ही रखेंगे, जो देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं और खाने में भी काफ़ी नरम होते हैं। अगर आप बड़े बड़े बनाएंगे ना तो हो सकता है उसके बीच में गांठें पड़ जाएँ, इसलिए हम इनको छोटा छोटा इस तरीके से बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए सारे बॉल्स हम इसी तरीके से बना बनाकर रेडी कर लेंगे। आप चाहें तो इनके अंदर ड्राई फ्रूट या किशमिश भी भर सकते हैं, जो और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो आपके ऊपर है कि आप इसके अंदर क्या भर रहे हैं। मैंने कुछ भी नहीं भरा है क्योंकि इनको जो पकाने का तरीका है वो एकदम अलग है, जिससे कि एकदम जूसी और सॉफ्ट से ये बॉल्स हो जाएंगे। तो चलिए इनको कुक कर लेते हैं। कुक करने के लिए हमें बहुत ही कम तेल या घी की ज़रूरत होगी। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच घी डाल दिया है एक पैन के अंदर, तो कोई से भी चौड़े बर्तन का इस्तेमाल कर सकते हैं। दो चम्मच घी डाला है, आप चाहें तो बटर या तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। घी जैसे ही मेल्ट हो जाता है फ्लेम को कम करें और एक एक करके इन सारे बॉल्स को हम इस तेल में डाल देंगे, यानी घी में डाल देंगे। आप चाहें तो इनको डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन कम घी में बनेगा तो हेल्दी भी रहेगा और अच्छी तरीके से वैसे ये कुक हो जाते हैं। तो सारे बॉल्स मैंने इस पैन में डाल दिया है। फ्लेम को कम ही रखिएगा। जैसे ही एक साइड सिक जाएंगे हम इनको टर्न करते रहेंगे और अच्छी तरीके से गोल्डन होने तक इनको पकाना है, ताकि ये ऊपर से भी अच्छे से क्रिस्प हो जाए और अंदर से भी बहुत अच्छे से कुक हो जाए। हमने इसमें कॉर्नफ्लोर डाला है, इसलिए अंदर से पकाना बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए इसी तरीके से हम इनको टर्न करते जाएंगे और बढ़िया से गोल्डन कर लेंगे। आप चाहें तो इनको एयर फ्रायर में भी कुक कर सकते हैं बिना तेल या घी के। तो देखिए बढ़िया से गोल्डन होने लगा है। थोड़ी देर में ही आप देख सकते हैं अच्छी तरीके से क्रिस्प हो गया है और देखने में काफ़ी ज़्यादा सुंदर और टेस्टी दिख रहा है। ये देखिए, तो जब इनके ऊपर इस तरीके से स्पॉट्स आ जाएं तब हम क्या करेंगे, इनको इस तरीके से साइड करके और प्लेट में निकाल देंगे, क्योंकि ये अंदर से भी अच्छे से कुक हो चुके हैं और बाहर से तो देख ही रहे हैं कि कितने ज़्यादा अच्छे दिख रहे हैं। सारे हमने इस तरीके से निकाल लिया है। अब जो पैन में घी बचा हुआ है उसी में हमने जो सेवइयों को तोड़ करके छोटा-छोटा रखा हुआ था ना, वो डाल देंगे और इसी में हम इनको भी भून लेंगे। अगर आपको लगे कि घी थोड़ा कम है तो थोड़ा सा घी डाल दें और अच्छी तरीके से इनको भी भून सकते हैं, या फिर आप सेवइयों को ड्राई रोस्ट भी कर सकते हैं। तो बहुत सारे ऑप्शन हैं आपके पास। चलिए अब इनको अच्छी तरीके से घी में मिलाएंगे और अच्छी तरीके से इन्हें भी सुनहरा कर लेंगे। ये देखिए सेवइयाँ बहुत ही जल्दी अच्छे से क्रिस्प हो गई हैं और बढ़िया से सुनहरी भी हो गई हैं। यहाँ पर अगर आप मोटी वाली सेवइयों का इस्तेमाल कर रहे हैं तो एक कप के बजाय आधे कप का इस्तेमाल कीजिएगा। मैंने ये बारीक बारीक सी सेवई ली है इसलिए एक कप यूज़ किया है। मोटी वाली सेवइयाँ बहुत ज़्यादा फूलती हैं इसलिए उनकी क्वांटिटी कम रखनी है। तो देखिए अच्छे से भुन गए हैं, इनको हम अलग रख लेते हैं। और अब इस मेन रेसिपी को बनाने के लिए एक भारी तली का बर्तन ले लें, कोई भी बड़ा सा कढ़ाई ले लें या फिर भगोना ले सकते हैं।
और इसमें हम डाल देंगे 700 सौ के आसपास दूध। तो कोई से भी दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं, फुल क्रीम हो या फिर टोंड हो, फ़र्क नहीं पड़ता है। चलिए अब इनको हम अच्छी तरीके से गर्म होने देंगे। जैसे ही दूध अच्छे से गर्म होगा, हमने जो तैयार की हुई सेवैयाँ थी भुनी हुई, वो सारी की सारी ऐड कर देंगे, ताकि दूध जब तक गाढ़ा होगा तब तक हमारी सेवैयाँ भी अच्छी तरीके से दूध में डूबकर सॉफ्ट हो जाएंगी। तो ये सारे ही मैंने इसमें ऐड कर लिए हैं एक कप। अच्छी तरीके से दूध में इनको मिक्स कर लीजिए। फ्लेम को कम रखिएगा, नहीं तो दूध जल्दी गाढ़ा हो जाएगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। तो चीनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं या फिर आप गुड़ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। मैंने दो से तीन बड़ा चम्मच शुगर का यूज़ किया है। अब इनको बढ़िया से मिलाएंगे ताकि जो सेवैयाँ हैं वो सॉफ्ट हो जाएं, चीनी भी घुल जाए। और लगातार थोड़ी थोड़ी देर पे चलाते रहिएगा मीडियम फ्लेम पे, ताकि जो दूध है वो तली में लगे भी नहीं और जले भी नहीं। तो देख सकते हैं ये बढ़िया से उबलने लगे हैं। ये देखिए मैंने दो से तीन मिनट के लिए इनको मीडियम फ्लेम पे उबाला है। सेवैयाँ काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो चुकी हैं। हमारी रेसिपी ऑलमोस्ट तैयार होने लगी है। तो अब हम क्या करेंगे, हमने इसमें डालना है तो एकदम मलाईदार और रबड़ीदार टेस्ट देने के लिए मैंने कंडेंस मिल्क का यूज़ किया है और ये कंडेंस मिल्क मैंने घर में बनाया है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा। मैं दो या तीन चीज़ों से ही मिलकर ये रेसिपी बनाती हूँ और साल भर स्टोर करती हूँ, बिल्कुल ख़राब नहीं होता, बाज़ार से कई गुना टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार है। तो यहाँ पर मैंने चार बड़ा चम्मच कंडेंस मिल्क डाल दिया है ताकि एकदम मलाईदार और रबड़ीदार टेस्ट आए। अच्छी तरीके से डालकर इनको मिक्स कीजिएगा। और अब इसमें हल्का सा येलो कलर देने के लिए मैं केसर का यूज़ करूँगी। आप चाहें तो इसको स्किप कर सकते हैं या फिर डालेंगे तो बहुत ही अच्छी खुशबू भी आती है और टेस्ट तो बढ़ता ही है, साथ ही कलर भी इसका निखर के आता है। तो मैंने 10 से 12 ये धागे केसर के इसमें डाल दिए हैं। ये देखिए, आप चाहें तो यहाँ पर कस्टर्ड पाउडर का यूज़ भी कर सकते हैं, जिससे कि इनका कलर भी चेंज हो जाएगा और आपको एक कस्टर्ड का टेस्ट भी मिलेगा। तो आपके पास दो ऑप्शन है। ये देखिए अच्छा सा कलर आ गया है, केसर अच्छी तरीके से इसमें मिल गया है और एकदम लाइट येलो कलर आ गया है। सेवैयाँ भी काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो चुकी हैं। तो अब हम फ्लेम को मीडियम से लो कर देंगे। और अब हमने जो यहाँ पर तैयार किए थे सारे बॉल्स एकदम क्रिस्पी करके, ये सारे बॉल्स इसमें डाल देंगे। ब्रेड के इन छोटे-छोटे बॉल्स को बनाने में हमने चीनी का इस्तेमाल नहीं किया था, लेकिन जब इस दूध में ये बॉल्स डूबते हैं और थोड़ी देर के बाद आप इन्हें जब चखेंगे तो ये अंदर से भी काफ़ी सॉफ्ट, एकदम गुलाब जामुन की तरह मीठे और बहुत ही टेस्टी हो जाते हैं। तो इनको डालकर हम अच्छे से चला लेंगे और पाँच मिनट घड़ी देख के इनको हम धीमी आंच पर उबलने देंगे ताकि जो बॉल्स हैं वो अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाएँ, जो दूध की मिठास है वो इसके अंदर तक जाए और ये बहुत ही सॉफ्ट गुलाब जामुन की तरह हो जाए। इसमें आप अपने पसंद के हिसाब से ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं, काजू, बादाम, जो भी आपको पसंद है। मैं यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ बादाम का इस्तेमाल करूँगी। और चलिए इसको ढककर थोड़ी देर पका लेंगे, फिर हम इनको चेक करेंगे।
पाँच मिनट के बाद ये जो ब्रेड के बॉल्स हैं वो बहुत ही सॉफ्ट हो जाते हैं। मैंने इनको गैस से उतार दिया है और चलिए इनको थोड़ी देर हम ठंडा होने देंगे। देखिए थोड़ी देर के बाद ये काफ़ी हद तक जो सेवैयाँ हैं वो गाढ़ी हो चुकी हैं और जो बॉल्स हैं वो भी बेहद सॉफ्ट हो चुके हैं। तो चलिए अब बिना देर किए हुए हम इनको डाल देंगे एक बड़े से बर्तन में, क्योंकि हम इनको सर्व करेंगे एकदम चिल्ड करके। आप चाहें तो इनको गरम गरम भी खा सकते हैं, लेकिन चिल्ड करके खाने का मज़ा ही कुछ और होता है। बस एक घंटे के लिए फ्रिज में रखना है, ये अच्छे से चिल्ड हो जाएंगे और एक घंटे के बाद ये सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। ठंडा ठंडा आप इन गर्मियों में इन्हें ज़रूर एक बार ट्राई करना। त्योहारों का मस्त वाला सीज़न चल रहा है तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर मेहमानों को परोसेंगे ना तो वो तारीफ़ करते करते थकेंगे नहीं, क्योंकि ये रेसिपी है ही इतनी कमाल की, स्वादिष्ट और बहुत ही मज़ेदार। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, देखना सबको बहुत पसंद आएगी। आप इस रेसिपी को डिज़र्ट के तौर पर सर्व कर सकते हैं। इनको गार्निश करने के लिए मैंने थोड़े से बादाम, पिस्ता और थोड़ी सी गुलाब की पंखुड़ियाँ डाली हैं, जिससे इसका लुक और भी बढ़ गया है और स्वाद भी। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी ज़रूर से लिख के बताइएगा। अगर पसंद आई तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने ढेर सारे फ्रेंड्स के साथ। और मुझे अपना प्यार देने के लिए, मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे कि हर दिन एक नई वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे। गर्मियों की और भी नई नई अमेजिंग और एकदम कमाल की रेसिपीज़ आपको देखनी है तो मैंने वीडियो के नीचे लिंक दिए हैं ढेर सारे, जाकर उन्हें भी ट्राई कीजिएगा, देखना आपको भी वो बहुत पसंद आएंगे। तो रेसिपी कैसी लगी लिख के बताइए। चलिए बनाइए, खाइए और सबके साथ शेयर कीजिए। कल फिर मुलाकात होगी आपसे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.